तो गाइज यहां नाला पानी वार मेमोरियल में रीट लेंग सेरिमेनी अटेंड करके अब में घर वापस जा रही हूँ शाम को भी एक इवेंट है शाम को सहसदारा रोड पर जो वार मेमोरियल है वहाँ 6-8 बजे तक कल्चरल प्रोग्राम होगा जिसमें कि आपको नेपाली फोक, सॉंग्स और डांसेज देखने को मिलेंगे बहुत बड़िया परफॉर्मेंसेज होँगे तो आपको अपने साथ लेकर चलूगी तो बने रही हैगा मेरे साथ इस कल्चरल इवेंट को विटनेस करने के लिए तो अभी बज़ रहे हैं सवा पांच तो बस मैं निकल रही हूँ अब आप से वहीं पहुंच कर मिलूंगी बने रहीगा मेरे साथ तो मैं फाइनली यहां पहुंच गई हूँ तो चल यह अंदर चलते हैं अच्छा आप मेरे सामने यह जो वार मेमोरियल देख रहे हैं न यह खलंगा वार के बाद ब्रिटिश सेना दौरा बनाये गए थे एक तो जनल जिलेसपी और ब्रिटिश सेनिकों की याद में जो इस युद में मारे गए थे और एक गोर्खा सेनिकों की वीरता को याद करते हुए उन गोर्खा सेनिकों के याद में जो की इस युद में मारे गए थे तो ये सहसदारा रोड पर है एक war memorial वो है जहां में आपको सुभे लेकर गई थी वो नाला पानी में है और एक war memorial ये है जो कि सहसदारा रोड पर है तो आज जो शाम का cultural event है वो यहां होने वाला है तो चलिए आपको लेकर चलती हूं अंदर तो अभी थोड़ी देर में ये program श सेंती मेला 2024 की पूर्व संध्यास में इस रमणीक वीर भूमिस मारक स्थल में बल्भत्र खलंगा विकास समीती एवं भारतिये पुरातत्व सर्वेक्षन देरादून मंडल दोनों टीम के ओर से आप सभी का स्वागत अभिनंदन वंदन करती हूं हमारी आज की कारिक्रम की मुक्य आती थी हमारी बहुत कर्मट मात्र शक्ति श्रीमती मदुभट जी राज्य मंत्री उत्राकन सरकार आपका अभिनंदन करती हूं तो चलिए चलते हैं आज की प्रस्तितियों की ओर तो मैं अपनी सहयोगी गीता थपाजी को मंच पर अमंतित करना चाहूंगी धन्यव धन्यवद प्रभाजी हम्रों भाशा रभेश हम्रों पहिचान हम्रों टोपी रखुकरी हम्रों शान होई नरा होनी गुद इवनिंग एव्रीवान माननी आती थी गण एवं मेरे परम आदर्णिय समस्त उपस्तित गण को मेरा सप्रीम नमस्ते तुझी नमामी हो राग दे जी हाँ, ये आज की हमारी प्रत्वम प्रस्तोदी है, एक देश भक्ती नरत्या तो इन बच्चों को उत्सा वर्दन के लिए मैं करनल SS कमर और स्रीमती भुमिका कमर जी को मंचपर आमंतित करना चाहूंगी कोरियोग्राफर भी आएं मंचपर क्योंकि सारी मेहनत उनकी होती है उनला सर्टिपिकेट दी दो स्रीमती प्रियांका घर्ती जी की अवाज में आपको आपके सम्मुक प्रस्तुत करने जा रहे हैं खलंगा का संचिप्त इतिहास थांक यू सो मुच मैम फॉर हविंग में अन दिस पोडियम बस हवाओं को यह बात बताए रखना रोशनी होगी चिरागों को जलाए रखना लहू देकर हिफाज़त की थी जिसकी शहीदों ने उनके नाम को अपने दिलों में बसाई रखना अत्यत ही अविमान का विशे है कि आज हम जहाओं पस्तित है वहे खलंगा युद समारक नकिवल उत्तराखन अपितु भारत की एक अनमूल विरासत है विश्व में युद्ध के तिहास में यह एक मात्र ऐससमारक है जो शत्रु सेना ने विरोधी सेना की बहदुरी और उनकी वीरता का बखान करने के लिए बनवाया मैं बलबदर खलंगा विकास अमिती के अध्यक्ष श्री विक्रम सिंग थापा जी से अनुरोध करना चाहूंगी कि हमारी मुख्य अतिती श्रीमती मदुबट जी का स्वागत अभी नंदन खादा उड़ा करें कि वे लेटनेंग जैनल राम सिंग प्रधान जी को मंच पर ले करके आएंगे मेरे बाई और बहुत ही सुन्दर सजे हुए 48 परिवार है कि पर आप खड़े हो जाएंगे पुरा 48 परिवार जोरदार तालियों से 48 परिवार को हम स्वागत अभी नंदन करना चाहेंगे इसके साथ हैं हमारे बीच श्रीमदुबट अब हमारी अगली प्रस्तुती है गुर्खाली मारूनी निर्त्य महिला एकता समीती राइपूर की ओर से कि अपासना था पाजी मंच पर आके इन बालिकाओं का उस्सा वर्दन करेंगे तो गीत के बोल हैं बड़े रहर संगी सरस्वती माता जहें हमरो पेशे एक नेपाली परंप्रिक गीत निर्त्य स्वरटी तो चली अब आपको ले चलते हैं हमारी उत्राखन दे गड़वाली संस्कृति की ओर्द्ध कि प्रकार एक लड़की एक बेटी जो कि अपने ससुराल में है अपने माइके को याद कर रही है और कह रही है कन घोड़ी को यड़े लागी रूणा जूणा पानी प्रेस्ट में डिए समय में में अफन में खिर्थी लागी है और लागी है और जूणा पानी कि अईंच दोड़े लागी है, मैंने घुना जूणा जूणा लागी है और अजूणा बन खेसे भी आपनागी है आज इनके त्याग तपस्या और उनकी वीरता का आज यहां पर हम गुणगान कर रहे हैं ऐसे हमारी वीर सेना नायक बल्भद्र जी उनकी स्मृति में आज का यह वीर रस से भरा हुआ यह जो आयोजन किया है मैं सवर पर्थम इस आयोजन समिती को हार दिक सुभकावनाय हार दिक बढ़ाई देती हूं और आभार व्यक्त करती हूं कि आपने मुझे इस गौरवानुइत करने वाले इस कारिक्रम में मुझे आम ऑफनारी आप मैं ऑखावन के मारी प्राचीत भाशा है रचाहां हमारी नेपर हम अगली प्रस्तुति के ओर भरते हैं हमारी गीता थापार जी गो ओं पने गया सब्साइब दो बहुत बढ़िया परफार्म के अगर्स इस नाटक मंचन में हमने सिर्फ एक हमला दिखाया है जिसमें मेजर जेनल शर्राबट रोले जिलस भी मारे गए थे पेसे खलंगा आंगला गोर्का यूद 18 से 14 अच्छा अच्छा अब ये लोग एक एक प्रेजन करने जा रहे हैं जिसमें की खलंगा वार को संशीम में दिखाया गया है इसमें किस तरह से गुर्का सैनिको ने वीर्टा पूर्ण इस लड़ाई को लड़ा जबकि उनके पास हतियार भी नहीं थे और अंग्रेजी सेना के पास सारे अध्युनिक हतियार थे तो ये सब इस जो नाटक है इसमे सब्सक्राइब और तारीक अक्तुबर नौमर का महिना सन 1814 मुझे वो दिन याद है जब अंग्रेज और गुर्खा सेना के जीच पहले लड़ाई मालापादी के खलंगा में लड़ी दो आज दी इतिहास के पन्नों में अंकित है जिसका जीता जात्ता परमार सामने के दुस् जो अंग्रेज ने खलंगा दी दीवों के याद में बनवाए जो यह है जनर जिलिसपी जो कि बिटिश सेना की तरफ से लड़ी थे और इस नालापानी की युद में मारे गए थे और यह है गुर्खा सेना पती बलबदर जी और यह जो दो वर मेमोरियल आपको नजर आ रह शुबरात्री शुबरात्री जाने हो है लहाई, सुबरात्री नानिवरू, सुबरात्री है सुबरात्री इक तुस अक्तुबर अधारस दोनकी रात लगज़ बारा बजे करनाव सेव राइट मावी ने अपना संदेश वहाँ प्ये में एक बजे के साथ बेजा प्त्र में प्ये को फोच्छा खाली करने का संदेश था ने ना पती जीव बिटी सेना को संदेश वहाँ यह ना मुझे करनल मावी ने आपके लिए बहुत जोरी संदेश लेकर भेजाए अपने करनल मावी को जाकर क्यादो कि खालंगा केले को जीता है तो लड़कर जीता है अरही घर फ्रेम मैं ले दुसमर को संदोच वाबश ऑफ चर्थ एचु मानना लाख चाओ अबा दुष्मर ले चाड़े राम्ला करला तो तायार आरे हो आपना पनो पोईसान मां एक था अधिक था तैयार था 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 का था를 उन्हानim का थे र possessions ड्रह उन्हाई झातक मैंतिक अ भग ज्दान जुछाँ! वाहन। जन्हान! याहन। ड्लगान लुगान जुछाँ! ड्री मुर्टेहन, भलान जुछाँ! इस अधान! यड ऐ संधान! चां यो छर्डलाहिम! मुर्ड़ाई! और देखी इस पार्ट में दिखाया जा रहा है कि किस तरह से जब अंग्रीजी सेना ने चालाकी से यहां का वाटर सप्लाय रोग गया था तो बच्चे लेडी सब प्यास से मरने लगे थे और उनी को मरता हुआ देखकर फिर सेना पती बलबदरी ने इस किले को छोड़ने का निर्ने लिया और उनी लिया था उनी ले करें दोर्ड़ने को जाए है कि वेड़ने की रही तो बुझा तर्वां आपकावी से विजय के अच्छाव के अच्छावक्साव बचावाने का विकास थी प्रेसिवेंट हैं तो इसले मुझे विजह की साफ़ार्य प्रेसिए उन्यावाएट के पुजा के हजबन प्रेज़ेंट है खलंगा विकासिक समीदी के तो दिन रात महनत कर रहे हैं वो कहती है सुबे जाते हैं और रात को घर वापस आते हैं तो पूरी टीम है बहुत अच्छा सब कुछ ऑर्गिनाइज किया है बहुत अच्छा उनको बोल दे ना मेरी तरफ से कलत आपको मैं निकल रही हूं आप यह तो नहीं जाएगे क्योंकि हस्बन यहां पर है तो हस्बन के साथ ही जाएगी हुआ है ऐह मीटे तो हम दो मेरी और मारा बहुत जाएगे मेरी जाएगे तो नम चुछ दिक स्विएंटिटेश जाएगे तो फोलत आपने देक्षए क्योंकि जाएगे तो प्रोग्राम खटम हो चुका है और अब मैं घर जा रही हूं काफी लेट हो गया है और कल सुभे भी आना है मुझे मेले में तो अब घर जाकर आपसे मिलती हूं फिलाल के लेट बाए्य बाइब बढ़ी अध्या प्रोग्राम आप अब अब्व हें खिलगा मेला जोके कल सुभे होगा तो कल सुबह में जाओंगी लेकिन बहुत देर नहीं रोंगी वहाँ पे क्योंकि कल नीरुमासी ने लंज पे भी बुलाया है तो एक डिड़ घंटा रुक कर मेले में उसके बाद में वापस आजाओंगी तो कल आपको भी अपने साथ लेकर चलूँगे खलंगा मेला बने रहेगा मेरे साथ फिलाल ये व्लॉग में यहीं एंड कर रही हूँ उमीद करती हूँ ये व्लॉग आपको पसंद आएगा पसंद आएगा इसको लाइक कमेंट और शेर कर दीजेगा और जो मेरे चैनल पर पहली बर आया है प्लीज सब्सक्राइब करके जाएए तो चलिए मिलते हैं कल के व्लॉग में तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए बाई and गुड नाइट